हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल कॉमिक फ़ैन पर। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं डोगा की रोमांचक comics तूने Mara Doga को का दूसरा भाग। मेरे सामने लड़ाई की ऐसी तकनीक का प्रयोग तो सिर्फ हल्दी चाचा ही कर सकते हैं। क्या ये उनसे भी बड़ा फाइटर है? नहीं, ये नहीं हो सकता। उफ, इसने एक और दांव चल दिया। डोगा के पसीने छुड़ाई दे रहा था वो, और मैं अपने ही बिछाए जाल में फंस गया। थम। मैंने ही कहा था कि जो पहले ज़मीन पर गिरेगा ये पच्चीसों उसकी तरफ से लड़ेंगे, और अब ये पच्चीसों मेरी तरफ से लड़ने आ गए हैं। एक तरह से ये मेरी हार है। ये ये हल्दी चाचा की भी तो हार है। हा हा हा, इनकी मदद पहले ही ले लेता डोगा, पर ये पच्चीस सौ मिलकर भी तुझे बचा नहीं पाएंगे। धड़ धड़ धड़, देख वो रहे पच्चीस सौ, और अब ऐसे ही तू भी पड़ा होगा। सक सक सक। हवा में उड़ता हुआ मौत का शरीर कब डोगा के पीछे पहुंचा ये डोगा भी ना देख सका। और डोगा, कल सुबह तेरी मौत के समाचारों की हेडलाइनों से सभी समाचार पत्र भरे होंगे। ये एक सशक्त सिकंजा है जो फांसी से भी कम समय में किसी की प्राण ले सकता है, लेकिन मैं इसके हाथों नहीं मरूंगा, क्योंकि इसके हाथों मर गया तो ये मेरे हल्दी चाचा की सिखाई विद्या का अपमान। इससे बचने के लिए मेरे पास केवल कुछ क्षण है, क्योंकि मेरा गला जकड़ा हुआ है, दम घुट रहा है। यह खुला मैनहोल मुझे बचा सकता है। अगर मैं इसकी तरफ सरक जाऊं तो मेरा शरीर तेज झटके के साथ इसमें गिरेगा। मेरा भा, भारी शरीर मैनहोल में गिरते ही मेरा गला घोटते मौत के हाथों को भी तेज झटका लगेगा। वो इतनी आसानी से अपनी पकड़ नान चाकू से ढीली नहीं करेगा, लेकिन यह निश्चित है कि मैं मौत के हाथों से आज़ाद हो जाऊंगा और खुद को मौत कहने वाला यह आदमी भी अपना मुंह तुड़वाएगा। आओ। ठीक उसी पल पूरा वातावरण पुलिस के सायरनों से गूंज उठा। वो वो अब ये लड़ाई जारी नहीं रह सकती, क्योंकि शायद किसी ने पुलिस को फ़ोन कर दिया है और पुलिस आ गई है। मौत भी भाग चुका होगा। डोगा अपने चिर परिचित रास्तों पर आगे बढ़ा। दो रातों में मुझ पर दो ऐसे हमले हुए हैं जिन्होंने मुझे मेरे गुरुओं काली मिर्च और हल्दी चाचा की ट्रेनिंग याद दिला दी है। इन दोनों लड़ाइयों में मैं मौत और मौत के एकदम नज़दीक पहुंच गया था। कौन थे ये दोनों हत्यारे? इन्होंने ऐसी लड़ाई कहाँ से सीखी? क्या दोबारा भी मेरा उनसे सामना होगा? होना ही चाहिए, क्योंकि मैं चाचाओं की सिखाई विद्याओं को यूं इस प्रकार ध्वस्त नहीं होने दूंगा। उन्हें मुंह तोड़ जवाब देना ही होगा। मुझे खुद को और मांझना होगा, और कुशल बनाना होगा, और फुर्तीला, और जंगी, और खूंखार। थम थम थम।
अक्सर ऐसा होता है कि कुत्ते डोगा के शहर में घटने वाली किसी वारदात की सूचना सबसे पहले देते हैं। क्या हुआ? कुछ बदमाश ज्वेलरी शॉप का ताला तोड़ रहे हैं। चल, मुझे ले चल वहाँ। ताला टूटने से पहले ऐसे चोरों के हाथ टूट जाने चाहिए। खड़ाक, जल्दी करो। सुना है मुंबई में रात की रात को हवा गलत दिशा में बहती है, यानी डोगा की तरफ। तुमने ठीक सुना है, गलत लोगों के लिए हवा गलत ही बहती है। डोगा आ गया, पर हमें बॉक्सर ने तसल्ली दी है कि डोगा हमारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। मैंने झूठी तसल्ली नहीं दी, तुम लोग अपना काम करो, डोगा को मैं देखता हूँ। लुटेरे अपने काम में लग गए। अरे डोगा तो चकरा गया, तोड़ो जल्दी करो। डोगा अभी तक नहीं उठा, कमाल है। हम्म, शटर का ताला टूट गया, तड़ाक। घबराओ मत, तसल्ली से लूटपाट करो। ये उठा भी तो मेरा वार इस बार इसे हमेशा के लिए सुला देगा। दो, तीन, चार, खनाक, आह, पाँच, जिंग, छः, सात, आठ, अक, नौ, ढाई, आह, दस। अरे बॉक्सर कहाँ गया? तुम मुझे क्यों ले आए? मैं नॉकआउट नहीं हुआ था, मैं आठ की गिनती पर ही उठ खड़ा हुआ था। मुझे डोगा को ख़त्म क्यों नहीं करने दिया तुमने? डोगा पर तेरे पंच के बाद डोगा के पंच की ताकत भी देख ली थी हमने। अगर दूसरा पंच तेरे बजाय डोगा तुझे मार देता तो तू शायद फिर उठ ना पाता, और हम तुझे डोगा के हाथ नहीं लगने देना चाहते थे, क्योंकि डोगा के लिए अभी आखिरी हथियार और है मेरे हमारे पास। डोगा के दिमाग में भी प्रश्न बढ़ते जा रहे थे। ऐसा शक्तिशाली पंच जो डोगा को गिरा दे, ऐसा पंच धनिया चाचा चाचा के अलावा और कौन मार सकता है मुझे? क्या मैं धनिया चाचा पर शक कर रहा हूँ? ये मैं क्या सोचने लगा? ये क्या हो रहा है मुझे? डोगा को अभी पता नहीं संदेह की और कितनी चक्कियों में पीसना था। अरे शायद मुझे एक और हमले की तैयारी कर लेनी चाहिए। डोगा के सशक्त हाथों ने उस भारी भरकम पाइप को थाम न लिया होता तो वो कुचल गया होता उसे। सीवर के इस पाइप को हिलाने के लिए भी जबरदस्त ताकत चाहिए। धड़। सामने खड़े आदमी ने इसे मेरी तरफ धकेल कर अपनी उसी ताकत का सबूत दिया है। अरे वो कहाँ गया? वो डोगा के पास ही था। जबरदस्त ताकत है इसके शरीर में, मुझे बिजली की तारों की तरफ उछाल दिया है। डोगा ने हवा में ही कई कलाबाजियां खाई, जहां उसका शरीर उन तारों से टकराता, अब केवल उसके जूतों के रबर सोल टकराए। मेरे अलावा कोई दूसरा होता तो ये उसे तारों से टकराकर मौत देने में सफल हो जाता। मुझ पर यह हत्यारों की लगातार चौथी कोशिश है। काल पहेलिया ने मुझे डेथ सर्टिफिकेट दिया था, तो क्या ये चारों हत्यारे उसी के भेजे हुए हैं? लगता है उसकी भेजी डेथ सर्टिफिकेट की पहेली अभी भी सॉल्व नहीं हुई है। शायद वो मेरी मौत के साथ ही सॉल्व होगी। मेरे लिए सोचने का विषय ये है कि पहला हत्या निशानेबाजी में मारी पहला हत्यारा निशानेबाजी में माहिर था, दूसरा कराटेबाजी में, तीसरा बॉक्सिंग में और चौथा ये ताकत में। ये सारे गुण तो मेरे काली, हल्दी, धनिया और अदरक चाचाओं के हैं। एक के बाद एक ऐसे गुण वाले हत्यारे मेरे सामने क्यों आ रहे हैं? ताकत का एक नमूना मैं भी इसे दिखा दूं। डोगा ने उस शक्तिशाली शरीर को कागज के लिफाफे की तरह उठा लिया। इस हत्यारे का चेहरा देख लूं तो शायद मेरे जहन में उमड़ते घुमड़ते सवालों को जवाब की कोई मंजिल हासिल हो जाए, और चाहूँ तो एक ही गोली में ठंडा कर दूं इसे, मगर ये निहत्ता मेरे सामने आया है, इसे निहत्ता ही मारूंगा। नीचे गिरते ही हत्यारा डोगा की टांगों पर झपटा और और ऐसा शायद पहली बार हुआ था कि ताकत की उस मीनार डोगा को कोई इस तरह से नचा दे। काफ़ी खतरनाक दाव खेल गया ये। दांव सचमुच खतरनाक था। सूश, उधर से ट्रक आ रहा है, मैं खुद को ट्रक की तरफ जाने से नहीं रोक सकता। ट्रक वाला भी इस स्थिति के लिए तैयार नहीं था, अतः ब्रेक लगाने का तो प्रश्न ही नहीं उठता था। डोगा का शरीर तेजी से आते ट्रक से टकराया। उफ! किसी खिलौने की तरह सड़क के दूसरी ओर बनी गहराई की तरफ उछल गया डोगा। अदरक चाचा? उस वक्त डोगा के होठों से अपने भगवान अदरक चाचा का ही नाम निकला था। अदरक चाचा जैसे कोई बड़बड़ाया था। बौखलाकर बिस्तर से उठ बैठे थे अदरक चाचा। क्या हुआ, क्या हुआ, कौन है, कौन है? अदरक चाचा, दरवाज़ा खोलिए अदरक चाचा। आया त, तू डोगा? उफ, क्या हुआ तुझे, ये क्या हो गया तुझे डोगा? आ, हुआ नहीं अदरक चाचा, हो जाता तो यहाँ आपके सामने कैसे खड़ा होता, यहाँ तक कैसे आ जाता? डोगा की वर्दी उतारते ही अदरक का कलेजा मुंह को आ गया। या अल्लाह, तेरा शरीर तो खूनम खून हो रहा है, खून बारिश की बूंदों की तरह तेरे शरीर से टपक रहा है। अभी भी ब- बहुत खून है अदरक चाचा, घबराना मत, मैं मरूंगा नहीं। होश खो बैठा सूरज। मगर काल पहेलिया और काल नीतिया ने खोश नहीं होश नहीं खोए थे। उसकी लाश को सड़क के उस तरफ वाली गहराई में होना चाहिए था, मगर वहां लाश नहीं मिली। लाश तो दूर, खून की बूंद तक नहीं मिली। इसका मतलब पता है? इसका मतलब है कि डोगा अभी भी जिंदा है। मैंने चार धुरंधर ढूंढ कर तुम्हें दिए, तुमने अपनी कालनीति उन पर चलाई, मगर वो चारों भी डोगा को ख़त्म नहीं कर पाए। डोगा को कोई नहीं मार सकता, उनकी संयुक्त शक्ति अभी बाकी है कालू। रात होने दे, अब वो चारों एक साथ डोगा को मारेंगे। वो शक्तिशाली हैं, मेरा विश्वास है कि इस बार डोगा नहीं बचेगा।
अदरक चाचा के चेहरे पर चिंता ही चिंता थी। डोगा को किसी तेज रफ्तार वाहन ने टक्कर मारी है। उसे चोटें तो लगी है, लेकिन अपने मजबूत इरादों और कॉस्ट्यूम के कारण कम, यानी कोई गंभीर चोट नहीं लगी। इलाज कर दिया है। आहा, लो, बच्चा होश में आ गया। अरे काली, हल्दी, धनिया चाचा, आप सब हो यहाँ। मेरी खबर सुनकर, तेरी खबर सुनकर रहा नहीं गया सूरज। तुझे बच्चे की तरह पाला है। तू सोच सकता है कि तेरा खून देखकर तेरे चाचाओं पर क्या बीतती होगी। जानता हूँ चाचा, जानता हूँ, लेकिन क्या करूँ, कभी कभी दांव उल्टा पड़ जाता है। अब तुम्हारी दुआएं ही तो बचाती है तुम्हारे बच्चे को। तू आराम कर सूरज, उठ मत। सूरज की किस्मत में चलते रहना लिखा है चाचा। सूरज रुक नहीं सकता। आकाश का छिपेगा तो धरती का उदय हो जाएगा। वो देखो, आकाश का सूरज पश्चिम में उतर गया। अब धरती के सूरज को उदय होना है और वो डोगा के रूप में उदय होगा। जैसे सूरज जलकर भी लोगों को रोशनी देता है, वैसे ही डोगा भी चाहे कितने जख्म क्यों ना खा ले, मगर उसे बेगुनाह लोगों की मदद के लिए रात को निकलना ही होगा। डोगा जाने के लिए मुड़ गया, मगर खून में डूबी हुई सी वह आवाज़ सुनकर दरवाजे पर ही ठिठक गया। सावधान डोगा! पलटा तो उसके होश ही जैसे पलट गए। पहली दफा तू मेरे हाथों बच गया था, मगर अब नहीं बचेगा। धाएं। काली चाचा, तो तुम? डोगा की निगाहें विस्फारित अंदाज में फैल गई। धाएं धाएं, उफ, ये ये काली चाचा, ये तुम मुझे, ये मेरा शिकार है। तो तुम भी हल्दी चाचा, उफ, तो वो तुम ही थे। ये मेरा भी शिकार है। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि मुझ पर जान छिड़कने वाले मेरे चाचा ही मेरी जान के दुश्मन। दुश्मन दुश्मन होता है डोगा, किसी का रिश्तेदार नहीं। हुम्फ, मुझे कह दिया होता तो अपनी जा, जान निकालकर खुद आपके कदमों में रख देता, पर ऐसा क्यों किया ये तो बताया होता। कालनित्या की आंखों में बाज की सी चमक आ गई थी। कालू, मैंने तुझे ऐसे जियाले ढूंढ कर देने को कहा था जो डोगा को ख़त्म करने की ताकत रखते हो। तूने चार जबरदस्त भाइयों का नाम मुझे बता दिया जिनका कोई सानी नहीं था, और तब मैंने अपनी वुडू शक्ति से उनके पुतलों के शरीर में सुइयां डालकर एक एक कर उन भाइयों को अपने वश में किया। उन्हें मेरे सामने आना ही पड़ा और तब मैंने उन्हें विशेष वुडू कॉस्ट्यूम में डोगा को मारने भेजा। डोगा रात को निकलता था, मेरी शक्ति भी रात को काम करती है। अकेले तो वो असफल हो गए, मगर देखो अब चारों की संयुक्त शक्ति ने डोगा को ख़त्म कर दिया है। ये देखो डोगा का वुडू पुतला, जिसके शरीर से खून की दो धाराएं फूट रही हैं। ये जख्म गोलियों के हैं जो काली ने चलाई होगी। डोगा का वुडू पुतला गिर गया है, यानी डोगा अब होश में नहीं है कालू, डोगा ख़त्म हो चुका है। अगर ऐसा हो गया है तो आप महान हैं गुरु कालनीतिया।
आप महान हैं। कल अपराध की दुनिया में जश्न मनेगा। पर एक बात समझ में नहीं आई कि आपने सीधे डोगा को ही क्यों नहीं अपने वश में कर लिया। तब तो आप उसे खुद ही आत्महत्या कर लेने का आदेश दे सकते थे। अगर ये आसान होता तो मैं ऐसा ही करता, मगर दरअसल हमें पता ही नहीं है कि डोगा है कौन। वुडू शक्ति हम किस पर चलाते? तो अब उन चारों का क्या करना है? उनसे हमारी क्या दुश्मनी है? मैं उनके वुडू पुतलों में से ये अभिमंत्रित सुइयां निकाल कर उन्हें जादू से मुक्त कर देता हूँ। अपनी वुडू कॉस्ट्यूम व मुखौटे को छुपाकर वो अपने पहले वाले रूप में आ जाएंगे। उन्हें तो ये भी पता नहीं चलेगा कि डोगा को उन्होंने ही मारा है। पर चाहे कुछ भी हो जाए कालनीतिया, मैं डोगा की लाश देखे बिना नहीं मानूंगा। तो चल, मैं तुझे बताता हूँ कि वो कहाँ पर है। मस्तिष्क को एक शक्तिशाली झटका लगा। ओह, अचानक क्या हो गया था मुझे? मुझे भी जैसे दिमाग कहीं अंतरिक्ष की शहर पर चला गया था और फिर कुछ पता नहीं क्या हुआ, कुछ याद नहीं। मेरे साथ भी, मेरा भी यही हाल है। ऐसा दूसरी बार हुआ है। सूरज, सूरज कहाँ गया? वो तो डोगा बनकर चला गया था। हलक फाड़कर चीख पड़ा अदरक। डोगा, डोगा तो यहाँ पड़ा है। इसकी छाती से तो खून बह रहा है, बुरी तरह घायल पड़ा है, इसकी धड़कन डूब रही है। पर यह तो ठीक ठाक था, मैंने अपनी आंखों से इसे जाते हुए देखा था। अचानक क्या हो गया इसे? किसने गोलियां, किसने मार दी इसे? उठ डोगा उठ, बता किसने गोलियां मारी तुझे? तूने, काली तूने, तूने गोलियां मारी है इसे। पिस्तौल यहाँ सिर्फ तेरे पास है। पता नहीं हमें कुछ देर के लिए क्या हो गया था और उसी दौरान तूने इसे गोली मार दी। क्या बकता है धनिया? तूने मारा है हमारे डोगे को, हमारे बच्चे को इसी ने मारा है अदरक, हल्दी। अब इसी पिस्तौल से मैं इसे भी मार डालूंगा। नाटक मत कर धनिया, नाटक मत कर। मेरे बच्चे का मुंह सूजा पड़ा है, कोई ज़बरदस्त पंच पड़ा है उसे, और वो पंच उसे सिर्फ तू मार सकता है। तूने भी उसे ख़त्म करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। डोगा के गले से उसकी वर्दी खींचकर फटी पड़ी है, और ऐसा तभी हो सकता है जब किसी ने उसका गला घोटने की कोशिश की हो, और ऐसा कोई ताकतवर ही कर सकता है। और हम सब में ज़्यादा ताकतवर तू ही है। तूने मारा है डोगा को अदरक, तूने मारा है उसे। ये ये नानचाकू तेरा ही है ना हल्दी? ये यहाँ ज़मीन पर पड़ा, ज़मीन पर डोगा के पास क्यों पड़ा है? तूने मारा है डोगा को। हा हा हा, तुम में से किसी ने भी डोगा को नहीं मारा। डोगा को मारा है मेरे गुरु कालनीत्या की जादुई नीतियों ने। तुम्हें सिर्फ मोहरा बनाया गया। रात का रक्षक डोगा तुम्हारे हाथों खत्म हुआ, पर उसे मारा हमने।
इस कुत्ते की लाश को एक ठोकर मैं भी जरूर मारूंगा। तड़ाक। एक बार इसकी लाश पर थूकूंगा भी जरूर। धाड़। कालू, ये क्या किया? सही जगह पर थूक कमीने, वहां थूक अपने गुरु पर, जिसने तुझे गुरु होकर भी गलत रास्ता दिखाया। डोगा रात का रक्षक है, हम सबका रक्षक है, मुंबई का रक्षक है। तड़ाक। आहा गुरु बचाओ, ये मैं कहाँ फंस गया? तू सही जगह पर फंस गया, अब यहाँ से तू नहीं, तेरी आत्मा ही नरक को जाएगी। धाएं। गुरु बचाओ, ये कोवे मुझे नोच डालेंगे। कोवे नहीं, चील और बाज बोल, जो आकाश पर उड़ते हैं मगर धरती पर रेंगते अपने शिकार को देखकर उसे छोड़ते नहीं। अचानक हा हा हा, मैंने एक बार फिर इनके वुडू पुतलों में अभिमंत्रित सुई भोंक कर इन्हें स्तब्ध कर दिया है कालू। अब ये चारों आपस में लड़ेंगे और लड़ते लड़ते मर जाएंगे। तुमने इतनी देर कर दी, इतने में तो मेरी जान चली जाती। वाह, उफ, धाड़। इन्हें लड़ने दो गुरु, चलो अब हम भाग चले। लेकिन भागकर कहाँ जाएगा कालू? वो मौत जो तू डोगा को देना चाहता था वो तो अभी खाली हाथ खड़ी है और तेरा ही इंतजार कर रही है। डोगे, तू जिंदा है? हाँ। उफ, याद है तूने मुझे डेथ सर्टिफिकेट दिया था। अब उस सर्टिफिकेट पर से डोगा का नाम मिटाकर मैं तेरा नाम लिख दूंगा। नहीं डोगे, मैं तो मजाक कर रहा था। ला वो सर्टिफिकेट मुझे वापस कर दे, मैं उसे फाड़ दूंगा। डोगा की नशे में डगमगाती सी कमज़ोर होती आवाज़ को कालू ताड़ गया था। काल पहेलिया जानता था कि इस वक्त एक हल्की सी भी कमजोरी उसकी जान उसके शरीर से जुदा कर देगी। हुम्फ, मान जा डोगे, मान जा, नहीं मानता तो ये ले। डोगा की पकड़ ढीली होते ही काल पहेलिया ने डोगा को दूर उछाल फेंका। हुम्फ। और गुरु कालनीत्या ने यह भी समझाया था कि जब अपनी जान पर बनी हो तो सबकी फिक्र छोड़कर अपनी जान बचानी चाहिए। गुरु तो लंबा पड़ा है, तू तो भाग बेटे कालू। डोगा ने ताबड़तोड़ कई गोलियां काल पहेलिया की एक टांग में झोंक मारी। आहा धाएं। मगर जीवट इंसान था कालू भी, रुका नहीं था। तब डोगा ने वुडू की शक्ति से आज़ाद किया अपने चा, चाचाओं को। म, मत लड़ो चा, चाचा, मत लड़ो। शत्रुओं की चालों के बांध अब टूट चुके हैं। बेहोश होकर गिर पड़ता डोगा, मगर चाचाओं के बाजुओं ने थाम लिया उसे। डोगा, मेरे बच्चे, इन हाथों ने लहूलुहान किया है तुझे। अगर तुझे कुछ हो गया तो काट फेंकूंगा इन्हें। इसे कुछ हो गया तो बाजू तो अपने आप ही कट जाएंगे हमारे।
डोगा नहीं मरेगा, वो मरने के लिए पैदा नहीं हुआ। अरे मैं तो कहता हूँ कि मुंबई को रोज़ डोगा का जन्मदिन मनाना चाहिए, क्योंकि वो तो खतरों से खेलकर रोज़ मरता है, रोज़ जिंदा होता है। अदरक देख रहा था मोती कुत्ते को, जो भौंकता हुआ अंदर आ गया था और अकारण ही भौंक रहा था, किसी पर झपट रहा था। भों भों, डोगा नहीं मरेगा। हाँ धनिया, काली हल्दी, डोगा नहीं मरेगा। वो देखो मोती को, जानते हो ये अकारण ही नहीं भौंक रहा, ये उस मौत पर भौंक रहा है जो डोगा की तरफ बढ़ना चाहती है, मगर मोती ने उसे दरवाजे पर ही रोक दिया है। मौत को वो अंदर नहीं आने देगा। मौत को जाना होगा, मौत को जाना होगा। और मौत लौट गई। एक बार फिर एक स्वामी भक्त कुत्ते ने अपने स्वामी की जान के बदले अपनी कुर्बानी दे दी थी और वो स्वामी डोगा ही था। समाप्त। चलिए दोस्तों, इस comics में इतना ही। ये धमाकेदार comics आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और कौन सी comics आप हमारे चैनल पर देखना चाहते हैं ये भी आप हमें कमेंट बॉक्स से बता सकते हैं। और दोस्तों, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी अगली धमाकेदार comics में, तब तक के लिए धन्यवाद।